मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। दोस्तों, हम आपके लिए लेकर आए हैं एस्ट्रो स्पेशल सेगमेंट और उसके अंतर्गत आज हम बात करेंगे साल 2022 के सबसे बड़े परिवर्तन, जी हाँ, राहु-केतु का राशि परिवर्तन। और हमारा विषय है राहु-केतु का राशि परिवर्तन किसे बनाएगा मालामाल और कौन होगा कंगाल, राशि अनुसार जाने अपनी किस्मत का हाल, जाने अपना हाल। जी हाँ, आइए इस बारे में बात करेंगे। देखिए, राहु और केतु असमंजसकारी ग्रह, छाया ग्रह, नवग्रह में स्थान प्राप्त राहु और केतु ग्रह न होकर धरती पर पड़ने वाली छाया है। राहु और केतु सूर्य और चंद्र के परिक्रमा पथों के आपस में कटने के बिंदु का घोतक माना जाता है। राहु और केतु ग्रह पिंड न होकर छाया ग्रह हैं। ज्योतिष शास्त्र में राहु को बिजली की चमक माना गया है और शास्त्र उत्तर कालामृत के अनुसार केतु को महादेव का सेवक माना गया है। केतु से अंतिम मुक्ति भी मिलती है। राहु अगर भोग और विलासिता है तो केतु मोक्ष है। साल 2022 में राहु और केतु का गोचर होने जा रहा है। राहु का मेष राशि में गोचर और केतु का तुला राशि में गोचर होने जा रहा है और यह होगा मंगलवार 12 जुलाई, क्षमा कीजिएगा, मंगलवार 12 अप्रैल 2022 को सुबह दस बजकर पैंतीस मिनट पर। और अगले 18 महीने तक राहु मेष राशि में और केतु तुला राशि में गोचर करेंगे। आइए जानते हैं 12 अप्रैल 2022 में होने जा रहे राहु और केतु के गोचर और राशि परिवर्तन का मेष से लेकर मीन राशि के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा और राहु और केतु का राशि परिवर्तन किसे बनाएगा मालामाल और कौन बनेगा कंगाल। आइए राशि अनुसार जानते हैं आपकी किस्मत का हाल। शुरुआत करेंगे राशि नंबर एक मेष यानी कि Aries के साथ में। देखिए, राहु और केतु, मैं बता दूं आपको कि छह भावों को प्रभावित करते हैं एक साथ में। जिस भाव में बैठते हैं, दो भाव तो राहु और केतु के हो गए, और जहां वो दृष्टि देते हैं तो पांचवीं, सातवीं और नवीं, इस हिसाब से जहां राहु बैठा है और जहां केतु बैठा है वहां से पहला भाव, तीसरा भाव, पांचवां भाव, सातवां भाव, नौवां भाव और ग्यारहवां भाव प्रभावित होते हैं। तो इसके मिश्रित परिणाम आते हैं, कभी एक जैसे परिणाम नहीं आते। आइए शुरुआत करते हैं राशि नंबर एक मेष के साथ में।
राशि नंबर एक Mesh यानी कि Aries, मन जो है वो विचलित रहेगा, पारिवारिक तनाव के योग हैं, मेंटल टेंशन बढ़ेगी, अत्यधिक क्रोध रहेगा, महत्वपूर्ण निर्णय लेने से बचें, फैमिली लाइफ में तनाव रहेगा, जीवन साथी से कलह होगी, प्रेमी से वियोग के संभावना है, बिजनेस पार्टनर से मतभेद बढ़ेंगे, बिजनेस में हानि होगी। उपाय ये करें कि हनुमान मंदिर में ध्वजा चढ़ाएं। दूसरी राशि Vrishbh यानी कि Taurus की बात करेंगे। बड़ा धन लाभ होने के योग हैं, दैनिक खर्चे भी बढ़ेंगे, विदेशी कार्यों से लाभ मिलेगा, अनावश्यक यात्राएं होंगी, ससुराल पक्ष से लाभ होगा, पुराने कर्जों से मुक्ति मिलेगी, पुरानी बीमारियों से छुटकारा मिलेगा, कानूनी मामलात में जीत मिलेगी, शत्रुओं पर विजय हासिल करेंगे। उपाय ये करें Vrishbh राशि वालों, लगातार 43 दिन संकटनाशन गणपति स्तोत्र का पाठ करें। तीसरी राशि Mithun यानी Gemini की बात करेंगे। अनैतिक मार्गों से धन लाभ होगा, भाई बहन से वैचारिक मतभेद होंगे, वैचारिक शक्ति में वृद्धि होगी, धर्म कर्म में रुचि बढ़ेगी, इच्छा शक्ति में वृद्धि होगी, परेशानियों में भी उत्साहित रहेंगे, अध्यात्म में रुचि बढ़ेगी, शिक्षण क्षेत्र में रुचि बढ़ेगी, संतान को कष्ट होगा। उपाय ये करें Mithun राशि वालों के लगातार 43 दिन किसी गरीब को सिक्का दान करें। चौथी राशि Kark यानी कि Cancer की बात करेंगे। कार्यस्थल पर विवाद के योग हैं, पिता से संबंध बिगड़ेंगे, कानूनी मामले परेशान करेंगे, करियर में बदलाव आएगा, नौकरी में प्रमोशन मिलने के योग हैं, पारिवारिक तनाव बढ़ेगा, कोर्ट कचहरी की समस्याएं सताएंगी, रोगों में वृद्धि होगी, घरेलू परेशानियों के कारण तनावग्रस्त रहेंगे। उपाय ये करें कि लगातार 43 दिन बरगद के पेड़ के नीचे तेल का दीपक करें। पांचवी राशि Singh यानी कि Leo की बात करेंगे। भाग्य कमजोर पड़ेगा, कार्यों में रुकावटें आएंगी, पिता से संबंध कटु होंगे, कर्मों में शिथिलता आएगी, दैनिक कार्य जल्द पूरे होंगे, पराक्रम क्षेत्र में वृद्धि होगी, दूसरों से धोखाधड़ी करने से बचें व दूसरों के पैसों पर नजर न रखें, पतन की भावना मन में बढ़ेगी। उपाय ये करें कि लगातार 43 दिन देवी सरस्वती के निमित्त सरसों के तेल का दीपक करें। छठी राशि Kanya यानी Virgo की बात करेंगे। सेहत संबंधित परेशानी आएगी, गाड़ी चलाते समय सतर्क रहें, दुर्घटना के योग हैं, बदनामी का भय सताएगा, कानूनी मामले परेशानी देंगे, असावधानी से धन हानि होगी, पैसों को लेकर सचेत रहें, धन का जोखिम ना लें, वाद विवाद से बचें, आर्थिक उतार चढ़ाव रहेगा। उपाय ये करें कि लगातार 43 दिन गणपति पर दुर्वा चढ़ाएं। सातवीं राशि Tula यानी कि Libra की बात करेंगे। कारोबारी साझेदार से संबंध बिगड़ेंगे, मानसिक तनाव रहेगा, विवाद से बचें, बिजनेस में रिस्क ना लें, दफ्तर में विरोधियों से सतर्क रहें, हठता की भावना आप में बढ़ जाएगी, इच्छा शक्ति जो है वो प्रबल रहेगी, दाम्पत्य में परेशानियों से सामना होगा, मन में अनैतिकता की भावना बढ़ेगी। उपाय ये करें कि लगातार 43 दिन शिव चालीसा का पाठ करें।
आठवीं राशि Vrischik यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। सेहत में गिरावट आएगी, यकृत यानी कि लिवर संबंधित परेशानी आएंगी, सामाजिक रुतबा बढ़ेगा, कानूनी मामलों में राहत मिलेगी, शत्रु परास्त होंगे, मनोबल में कमी आएगी, पराक्रम थोड़ा सा कमजोर रहेगा, अनावश्यक खर्च बढ़ेंगे, अनावश्यक यात्राएं भी तनाव देंगी, आर्थिक स्थिति बिगड़ेगी। उपाय ये करें कि लगातार 43 दिन भैरव देव पर लोहबान से धूप करें। नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की बात करेंगे। करियर में बाधा आएगी, लव लाइफ चिंता देगी, प्रेग्नेंट फीमेल्स थोड़ा सा सतर्क रहें, हेल्थ का ध्यान रखें, वह नियमित चेकअप करवाएं, धन क्षेत्र प्रबल रहेगा, अनैतिक मार्गों से धन लाभ होगा, आमदनी में इजाफा होने के योग हैं, कूटनीति में रुझान बढ़ेगा, धन बेकार के कामों पर खर्च भी होगा। उपाय ये करें कि लगातार 43 दिन शिव पंचाक्षर स्तोत्र का पाठ करें। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न की बात करेंगे। माता को शारीरिक कष्ट होंगे, पारिवारिक विवाद के योग हैं, संपत्ति में नुकसान होगा, गृह क्लेश की संभावना है, सुखों में कमी आएगी, छल कपट की भावना बढ़ेगी, कार्यकुशलता में वृद्धि होगी, बुजुर्गों से व्यवहार में सतर्क रहें, सामाजिक दायरा बढ़ेगा, विवादों से बचें। उपाय ये करें कि लगातार 43 दिन देवी महाकाली पर नींबू चढ़ाएं। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। काम में मन लगेगा, कड़ी मेहनत करेंगे, अनैतिक कामों में रुचि बढ़ेगी, भाई बहन से मतभेद होंगे, भाग्य वृद्धि होगी, जीवन में शुभता बढ़ेगी, व्यर्थ की यात्राएं बढ़ेंगी, पराक्रम में भी वृद्धि होगी, शिक्षा में सफलता मिलेगी, धार्मिक लोगों जैसे मेरे जैसे लोग जो हैं, जो पंडित वगैरह हैं, उनकी ख्याति बढ़ेगी, रुके काम भी बनेंगे। उपाय ये करें कि लगातार 43 दिन भगवान विष्णु पर गुड़ चना चढ़ाएं। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसिस की बात करेंगे। धन हानि के योग हैं, धनार्जन में परेशानी आएंगी, खर्चों में वृद्धि होगी, भाषा कटु रहेगी, संबंधों में कड़वाहट आएगी, सुख साधनों में कमी महसूस करेंगे, दुर्घटना के योग बनेंगे, सेहत नरम रहेगी, शारीरिक कष्ट बढ़ेंगे, फूड पॉइजनिंग के योग बनेंगे, पालतू पशु से जैसे कुत्ते वगैरह से कष्ट होगा। उपाय ये करें कि लगातार 43 दिन हनुमान चालीसा का पाठ करें। तो दोस्तों ये था साल 2022 के सबसे बड़े राशि परिवर्तन राहु और केतु के राशि परिवर्तन का फलाफल। तो हमने आपको बताया राहु-केतु का राशि परिवर्तन किसे बनाएगा मालामाल और कौन होगा कंगाल। राशि अनुसार जान लिया आपने अपनी किस्मत का हाल। तो आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी किसी विशेष सब्जेक्ट को लेकर। इजाजत दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।